KPTCL की तरफ से JUNIOR STATION ATTENDANT और JUNIOR POWERMAN के कई सारे वैकेंसीज छोड़े गए हैं और ये पूरी सरकारी नौकरियां हैं जिसमें आप लोगों को बस टेंथ पास भी अगर आप हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं इजीली। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को इसी जॉब रिक्वायरमेंट के बारे में पूरी डिटेल में बताने वाला हूं। उसके लिए पूरा वीडियो को एंड तक जरूर देखना और जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। KPTCL की तरफ से टोटल 2975 वैकेंसीज जो है ना निकाली गई हैं, जिसमें दो कैटेगरीज हैं, एक JUNIOR STATION ATTENDANT और दूसरा है JUNIOR POWERMAN। इनको भी दो कैटेगरी में डिवाइड कर दिया गया है, एक कल्याण Karnataka रीजन और दूसरा नॉन कल्याण Karnataka रीजन। सबसे पहले बात करते हैं इसके क्वालिफिकेशन के बारे में। इन जॉब्स को अप्लाई करने के लिए आप लोगों की क्या-क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। सबसे पहले एजुकेशन क्वालिफिकेशन देख लेते हैं। पहला आप लोगों का जो एजुकेशन है S S L C tenth pass होना कंपलसरी है। दूसरा, आप लोगों को कन्नड़ा में लिखना और पढ़ना आना ज़रूरी है। जैसे कि आपको पता है Karnataka में है तो आप लोगों को कन्नड़ा आना ज़रूरी है। तीसरा जो है ना मेन आप लोगों को, अ, फिटनेस आपका भी जो है ना टेस्ट लिया जाएगा, वो आप मैं आपको आगे बताऊंगा क्या लिया जाएगा। चौथा, आपकी आई साइट जो है, आपकी आंखें अच्छी होनी चाहिए। उसके बाद मैं एज क्राइटेरिया की अगर बात करूं तो मिनिमम एज क्राइटेरिया 18 साल है और मैक्सिमम एज क्राइटेरिया 35 साल है। उसमें भी अगर two A two B three A three B और, अ, बाकी सारे लोगों को अलग से जो है ना एज रिलैक्सेशन अलग से दिया गया है। इन जॉब्स को अप्लाई करने की जो डेट है, अ, 21/10 यानी कि 21 अक्टूबर 2024 से ओपन हो चुकी है। Last date of online application है 20 नवंबर 2024, यानी कि टोटल एक महीने का समय दिया गया है आप लोगों को अप्लाई करने के लिए। अप्लाई करने के लिए आप लोगों को फ़ीस भी रखी गई है। नॉर्मली फ़ीस आपकी 616 रुपये है सारे टैक्स वगैरह मिला के, अ, two A two B three A three B वालों के लिए। और वहीं पे एस सी एस टी है तो three hundred and seventy eight rupees आसपास पड़ता है। और वहीं पे अगर कोई हैंडीकैप है तो उन लोगों को कोई भी फीस देने की ज़रूरत नहीं है। सैलरी की अगर मैं बात करूं तो आप लोगों की सैलरी इनिशियली 3 साल तक जो कि ट्रेनिंग पीरियड रहेगा 17,000 से लेकर 21,000 रुपये तक हो सकती है। ट्रेनिंग पीरियड ख़त्म होने के बाद आप लोगों की सैलरी इंक्रीज़ हो जाएगी, 28,000 रुपये से लेकर जो है ना, अ, 60,000 तक आसपास हो सकती है। इन जॉब्स को अप्लाई करने के लिए ऑनलाइन प्रोसीजर है। ऑनलाइन प्रोसीजर कैसे अप्लाई करते हैं वो भी बता देता हूँ। सबसे पहले आप लोगों को गूगल में चले जाना है, वहाँ पर जाके आप लोगों को सर्च करना है जेस्कॉम। अगर आप लोग कहीं दू-, दूसरी जगह आपके पास दूसरा, अ, है, जैसे कि हेस्कॉम आता है हुबली में, तो आप वो भी सर्च कर सकते हैं, लेकिन ज-, मैं आपको लोगों को जनरल सर्च करके बता रहा हूँ। अब मैंने जेस्कॉम सर्च कर लिया तो देखिए इस तरीके की वेबसाइट आ गई है, तो मैं ऊपर क्लिक करके जेस्कॉम की वेबसाइट ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पे राइट साइड में देखिए रीड मोर का ऑप्शन है, उसके ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर देखिए आप लोगों को सबसे पहला जो ऑप्शन है आप लोगों को click here to apply for, uh, post, देखिए दोनों आ गए हैं, JUNIOR STATION ATTENDANT भी आ गया है और, अ, JUNIOR, अ, POWERMAN भी आ गया है। तो उसके ऊपर हम लोगों को क्लिक करना है।
जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर लिंक ओपन हो जाएगी। सबसे पहली जो लिंक है वहाँ पे आप लोगों को जो है ना आपका फॉर्म सबमिट मतलब यानी कि डिटेल सबमिट करनी है। दूसरी जो लिंक दी गई है वहाँ पे फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है। तीसरी जो लिंक गई है वहाँ पे जो है ना आपको चालान जो है ना आप लोगों का जनरेट करना है। चौथी लिंक में जो है ना आप लोगों को आपका प्रिंट कर लेना है एप्लीकेशन। सबसे पहले आप लोगों को पहली लिंक पे क्लिक करना है, जिसमें आप लोगों को सारी डिटेल्स पूछेगा, जो आप लोगों को जो भी डिटेल फिल करना है और कौन से जॉब के लिए फिल कर रहे हैं आप वो भी फिल कर सकते हो। तो फिल करके आप लोगों को जो भी डिटेल्स वगैरह पूछ रहा है आप लोगों को वो सबमिट कर देना है। अब ये सक्सेसफुली सबमिट होने के बाद आप लोगों को फिर से वापस आना है। वापस आने के बाद आप लोगों को जैसे बताया सेकेंड लिंक में फ़ोटो और आप लोगों को सिग्नेचर वो अपलोड करना है। तो सेकेंड लिंक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को ऑप्शन आ जाएगा अपलोड करने का। इसमें आप लोगों को देखिए तो एप्लीकेशन आईडी का पूछ रहा है। तो जैसे आप लोग फर्स्ट लिंक पे क्लिक कर कर फॉर्म फिलअप करते हो तो वहाँ पे आप लोगों को एप्लीकेशन आईडी मिलती है। तो यहीं पे application ID, date of birth आप लोगों को डाल के कैप्चा डाल के एंटर करना है। करने के बाद वहाँ पे आप लोगों को फ़ोटो साइन अपलोड कर देना है, वो भी काम आपका हो गया है। उसके बाद फिर से वापस आएगा। वापस आने के बाद चालान जनरेशन पे जाना है। यहाँ application ID, date of birth, captcha enter करके सबमिट करना है। फिर आप लोगों की जो भी चालान की फ़ीस रहेगी सारी पे करनी है। पे करने के बाद आप लोगों का यहाँ से भी काम ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को लास्ट में प्रिंट एप्लीकेशन पे क्लिक कर कर application number, date of birth डालकर कैप्चा एंटर कर कर सबमिट करना है। वहाँ पे आप लोगों ने जो एप्लीकेशन फिलअप किया है उसका जो है ना कॉपी दिख जाएगा, उसको आप लोग प्रिंट कर कर पीडीएफ भी रख सकते हैं या तो हार्ड कॉपी भी अपने पास रख सकते हैं। तो इतना करने से बस आप लोगों का एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। तो इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा ये जो है ना सबसे पहले जो है ना आप लोगों के टेंथ के मार्क्स देखे जाएंगे कि किसके ज़्यादा मार्क्स हैं। तो उसके बाद भी जो है ना मार्क्स के बाद भी जो है ना दूसरे क्राइटेरियाज भी हैं, जैसे कि मैंने बोला टेस्ट लिया जाएगा आप लोगों का। जो आप लोग खंबे पे चढ़ना है, जैसे कि आपको पता ही इलेक्ट्रिकल का है तो खंबे पे चढ़ना वगैरह हो गया और दो तीन टेस्ट वगैरह वो लोग लेते हैं, तो वो टेस्ट भी आप लोगों को पास करने हैं। तो इसमें जो है ना यही आप लोगों को रहेगा, आपका सिलेक्शन प्रोसेस इसी तरीके से होगा। तो ये सारे चीज़ों में जो भी पास हो जाता है तो उन लोगों को मेरिट लिस्ट में डालकर जो है ना वन इस टू फाइव का रेशियो अराउंड कुछ है, तो एक पोस्ट के लिए पांच लोगों को सेलेक्ट किया जाएगा। उसके बाद उसमें से जो है ना एक को जो है ना उस जॉब को असाइन, मतलब कि उस जॉब उसको एक को दी जाएगी पांच लोगों में से। जब आप लोगों का टेस्ट रहेगा फिजिकल तो आप लोगों को अपने डॉक्यूमेंट सेल्फ अटेस्टेड कैरी करने हैं साथ में एप्लीकेशन फॉर्म के साथ, वो बात आप लोग ध्यान में रख लेना। तो जो लोग भी एलिजिबल है, इंटरेस्टेड है इस जॉब को अप्लाई करने के लिए, तो तुरंत जाइए, जाकर आप लोग अप्लाई कर लीजिए। I hope आप लोगों को सारी चीज़ें डिटेल में समझ में आ गई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, चैनल पे तो सब्सक्राइब करो, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना ताकि उन लोगों को भी इसका फ़ायदा मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.